बच्चों को क्या क्या आहार देना चाहिए ये मा की पहली जिम्मधारी होती है और वही आहार बच्चों के उपर सूट भी करता है जो नाके वर उनको खाने में अच्छा भी लगे बल्कि उनके शरीर को भी पोशन दे सके तो आईए चानते हैं मेरी आज की इस वीडियो के द्वारा के आप बच्चों को यानि की नने शिशों के लिए कौन-कौन से सूपर फूट को इस्तिमाद कर सकती है टिप नमबर बन है दही चावर छोटे बच्चों के लिए सर्व शेष्ट आहार यानि की सबसे अच्छे खाने के अंदर दही चावल सबसे अच्छे माने जाते हैं दही के अंदर प्रोटीन की मातरा ज्यादा होती है क्योंकि ये दूत का ही एक सब्स्टिटूट है और इसके अंदर जब भी चावल मिलाए जाते हैं तो ये बच्चों के लिए डाइजेस्ट करने में काफी असान हो जाता है इसलिए अगर आपके बच्चे छोटे हैं और धीरे धीरे खाना सीख रहे हैं तो आप अपने बच्चों को दही चावल खिला सकते हैं टिप नमबर टू है घी की रोटी जी हाँ जब भी आप अपने बच्चों को रोटी दें तो उसके उपर घी रगाना बिलकुल न खुलें क्योंकि घी की रोटी बच्चों की शरी को अंदर से पोशित करती है टिप नमबर थी है वेजटेबल कडी यानि की सबजियों से बना हुआ शोरबा अपने बच्चों को सबजियों से बना हुआ शोरबाद जरूर दीजे क्योंकि इसके अंदर nutrition value क्याफी ज्यादा होती है टिप नमबर 4 है खिचडी छोटे बच्चों के लिए खिचडी जरूर बनाईए इसके अंदर खूब सारी vegetables यानि की सबजियां डालिए अलग-अलग प्रकार की डाले डालिए और जब भी किचडी तयार हो जाए तो इसके अंदर या तो दही या फिर घी डालकर अपने बच्चों को हिलाइए ऐसा करने से बच्चों के शरीर की ताकत बढ़ती है सो दोस्तों ये है कुछ ऐसे सर्व शेष्ट आहार जो बच्चों के लिए काफी अच्छे है इस वीडियो को देखिए और अपने व्यूस को हमारे साथ शेयर करिए मेरी ब्यूटी और हैल्थ से रिलेटिड वीडियोस को देखने के लिए यूटीव पर लाइब शेयर और सब्सक्राइब कीजिए